इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mimod Tablet का इस्तेमाल रुमेटाइड आर्थराइटिस के इलाज के लिए किया जाता है। यह असामान्य इम्यूनोलॉजिकल प्रतिक्रियाओं में सुधार करके और लालपन और सूजन का कारण बनने वाले पदार्थों के उत्पादन को दबाकर काम करता है। Mimod Tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। इसे नियमित रूप से लें और अगर आप बेहतर भी हो जाते हैं तो भी तब तक दवा लेना बंद न करें जब तक कि डॉक्टर आपके इसे रोकना सही न बता दे। इस दवा से इलाज के दौरान पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं, इससे आप किडनी की पथरी होने से बच जाएंगे। यह दवा आमतौर पर बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इससे किसी भी प्रकार का कम या अधिक साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। हालांकि अगर आप किन्हीं लक्षणों का अनुभव करते हैं जो आपको लग रहा है कि इस दवा के कारण है, तो आपको अपने डॉक्टर को यह बात बतानी चाहिए। आपको कोई अन्य दवा देकर या Dose को एडजस्ट करके आपका डॉक्टर इन लक्षणों की रोकथाम के या उनको कम करने के तरीकों से आपकी मदद कर सकता है। अगर आपको हृदय, किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि यह दवा आपके लिए सुरक्षित है। इस दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।